Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। आपको मालूम है कि जो Kabootar है उसको एक शुद्ध पक्षी माना जाता है और एक कौवे को या काले कौवे को एक अशुद्ध पक्षी माना जाता है। और एक इस पर कहानी है। <clears throat> आ, लाखों कौवे होते हैं, है ना, हमारे देश में लाखों कौवे होते हैं और भी जगहों में, विशेषकर हम हमारे आसपास देखते हैं। और इसमें एक कौवा था जिसने कबूतरों को देखा और उसने देखा कि ये Kabootar बहुत आपस में मिलजुल के रहते हैं, बहुत उनके बीच में अंडरस्टैंडिंग है, अपना दाना खाते रहते हैं और अपनी लाइफ बहुत शांति में बिताते हैं और बहुत भोले होते हैं, किसी का नुकसान नहीं करते हैं। तो इस कौवे की इच्छा हुई कि मैं भी इनकी टोली का एक मेंबर बन जाऊं, इनकी मंडली का मैं मेंबर बन जाऊं। लेकिन उसने देखा कि उसके जो पंख है वो काले हैं, उसका रंग काला है और ये जो Kabootar है या तो ये सफेद है या ये ग्रे कलर के हैं, तो मैं पहचाना जाऊंगा। तो इसने देखा कि एक सफेद राख जैसी कोई चीज पड़ी हुई थी और इस काले कौवे ने जाकर अपने आप को इसमें लोट गया वो, और उसका भी रंग थोड़ा सा ग्रे जैसा हो गया, काला और सफेद लगकर, काले पे सफेद लगकर। तो इस भेस को धरकर वो कबूतरों के पास गया और जैसे कबूतरों के पास गया तो Kabootar का जो झुंड था वो सब वहां से उड़ गए। तो कौवा सोचने लगा कि ऐसी क्या बात थी कि इन्होंने मुझे पहचान लिया कि मैं Kabootar नहीं हूं। फिर उसने इस बात को पहचाना कि हां, मेरी चाल और इनकी चाल फर्क है। एक्चुअली कौवे में दो टाइप के होते हैं, एक तो इंग्लिश में उसको क्रो कहते हैं और दूसरे को रेवन कहते हैं, और हिंदी में इसको एक को कौवा कहते हैं और दूसरे को काला कौवा कहते हैं। तो जो काला कौवा होता है ये कूद कूद के चलता है, हॉप करता है, लेकिन जो Kabootar है वो चलता है, यानी एक पैर आगे फिर दूसरा पैर आगे, इसका तरह चलता है। तो क्योंकि ये वाला कौवा कूद कूद के चला तो Kabootar पहचान गए कि ये हम में से एक नहीं है।
तो फिर इस काले कौवे ने प्रैक्टिस की कि मैं कबूतर की तरह चलूं, और उसने ऐसे ही किया। फिर अपने आप को राख में लौट कर फिर से कौवों के, माफ करना, कबूतरों के बीच में आ गया। और कबूतर भी थोड़ा सा इस टाइम उन्होंने पहचाना नहीं और उन्हीं के साथ वो दाना खाने लग गया और उसको बड़ी अच्छी फीलिंग आ रही थी। उसको अच्छा लग रहा था कि मैं अब अलग किस्म के लोगों के बीच में हूं। लेकिन जैसे वो दाने खा रहा था तो उसको एकदम एक खुशबू आई। वो एक्चुअली खुशबू नहीं थी, वो बदबू थी, लेकिन उस कौवे के लिए वो खुशबू थी। और पास में ही कहीं कोई मरे हुए प्राणी की लाश पड़ी थी और कौवा अपने आप को रोक नहीं पाया और उस लाश के पास जाके लाश के मांस को खाने लग गया। और एकदम कबूतरों ने उसको पहचान लिया और उन्होंने उस कौवे को कौवे से दूर चले गए। तो अब देखते हैं कौवे की सारी कोशिशों के बावजूद एक बार वो अपने चाल के कारण और दूसरा अपने खाने या आदत के कारण जो चीजें उसको अच्छी लगती थी उससे वो पकड़ा गया। बाहर से उसने अपना आप को बदला, लेकिन उसके अंदर का स्वभाव नहीं बदला। ये वही हाल उनका होता है जो बाहर से एक धर्म का भेष पहन लेते हैं, चोगा पहन लेते हैं, धर्म कर्म के काम करने लगते हैं, धर्म स्थलों में जाने लगते हैं, चाहे कोई भी धर्म स्थल क्यों ना हो, लेकिन अंदर से उनका स्वभाव बदला नहीं है। अंदर वो ही भरा हुआ है। जैसे कोई कहता है ना कि बोतल फर्क है, अंदर माल वही वाला है जो नुकसानदायक है। अपने आप को राख से रंग कर मक्कारी में छुपाना चाह रहा था, लेकिन सफल नहीं हुआ। Prabhu Yishu ने कहा, सो उनसे मत डरना, क्योंकि कुछ ढपा नहीं जो खोला ना जाएगा, और ना कुछ छिपा है जो जाना ना जाएगा। एक मक्कार सोचता है मैं अपने आप को छिपा लेता हूं, अपने धर्म कर्म के कामों से अपने पापों को छिपा लूंगा, लेकिन वो छिप नहीं पाएगा। परमेश्वर की ज्वालामय आंखें सब कुछ देख लेती है और एक दिन प्रकट कर लेगी अगर वो पाप क्षमा नहीं हुए।
और आखिर में कौवा कौवा ही रहता है। वो Kabootar नहीं बन सकता, चाहे कितनी भी कोशिश कर ले। और परमेश्वर के राज्य की कहानी भी इसी प्रकार है। परमेश्वर के राज्य से लगा हुआ सत्य भी इसी प्रकार है। लिखा है, और इसमें कोई अपवित्र वस्तु या घृणित काम करने वाला या झूठ का गढ़ने वाला किसी रीति से प्रवेश ना करेगा, परंतु केवल वो लोग जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तक में लिखे हैं। घृणित काम करने वाले, अपवित्र, जो पाप में लौटते हैं, उनको उस पवित्र नगर में एंट्री नहीं मिलेगी। केवल वो जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तक में है। मेमना यानी Prabhu Yishu मसीह, जो मेमने की तरह वध हो गया कलवरी के क्रूस पर, जिन्होंने उस पर विश्वास किया, जिन्होंने उससे पापों की क्षमा पाई, केवल वो ही उस स्वर्ग में, स्वर्ग के राज्य में, पवित्र नगर में प्रवेश कर पाएँगे। ये कौवे की आदत क्या थी? ये सड़ाहट को खाता था, इसके बिना ये रह नहीं सकता था। क्या तुम नहीं जानते कि अधर्मी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे? धोखा ना खाओ, ना वैश्यागामी, ना झूठी उपासना करने वाले, ना परस्त्रीगामी, ना लुच्चे, ना पुरुषगामी, ना चोर, ना लोभी, ना पियक्कड़, ना गाली देने वाले, ना अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे। वो कौवा Kabootar बन नहीं सकता, क्योंकि उसकी आदत है सड़ाहट पे जीने की, और यही शर्त है परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने की। लेकिन मानो के कौवा बनना ही चाहता है, मुझे तो Kabootar बनना ही है, तो ये कैसे हो पाएगा? ये तभी हो पाएगा जब कौवा मर जाए और Kabootar की तरह जन्म ले। खैर, ये एक काल्पनिक दुनिया की बात कर रहा हूं मैं, है ना। जब तक कौवा मर के एक Kabootar की तरह जन्म नहीं लेता, वो Kabootar नहीं बन सकता, कितनी भी कोशिश कर ले।
है ना? उसका हार्ट ट्रांसप्लांट भी कर दे, Kabootar का दिल उसके, उसको, उसके अंदर डाल दे, तब भी कुछ नहीं होने का। कौवा कौवा ही रहेगा। वैसे ही एक प्राकृतिक व्यक्ति का है जो एक स्त्री से जन्मा है। पाप का स्वभाव उसका बदल नहीं सकता। वो कितना भी अपना आप को धो ले, कितना भी नहा ले, कितना भी साबुन लगा ले, कितनी भी भक्ति कर ले, कितनी भी प्रार्थना दुआ कर ले, प्रेयर कर ले, कितना अपने शरीर को कष्ट दे दे, उसका पापी स्वभाव नहीं जाने का। उस व्यक्ति को नया जन्म लेना पड़ेगा, तभी उसको एक नया स्वभाव मिलेगा। और ये नया जन्म आत्मिक होता है, ये परमेश्वर की ओर से मिलता है। एक धार्मिक व्यक्ति को Prabhu Yishu ने कहा, Yeshu ने उसको उत्तर दिया कि मैं तुझसे सच सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे से ना जन्मे तो परमेश्वर के राज्य को देख नहीं सकता। एक व्यक्ति को नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है, उसको नया जन्म पाना अवश्य है। Yeshu मसीह ने पापियों के लिए, मेरे और आपके लिए कलवरी के क्रूस पर अपनी जान दे दी। अगर उसने मेरे लिए अपनी जान दी, यानी Prabhu Yishu मसीह की मृत्यु में जब वो क्रूस पर मरा तो मैं भी मर गया। जो भी विश्वास करता है वो Prabhu Yishu मसीह के मृत्यु में वो व्यक्ति भी मर गया। और जब एक व्यक्ति विश्वास करता है, अपने पापों से पश्चाताप करता है, तो परमेश्वर उसको नया जीवन प्रदान करता है। उस व्यक्ति को नया जीवन देता है, नया हृदय देता है और एक नई आत्मा देता है। ये नया हृदय पवित्रता से प्रेम करता है। ये नया हृदय परमेश्वर से प्रेम करता है। ये नया हृदय परमेश्वर को प्रसन्न करने के लिए यत्न करता है और ये प्रभु ही करता है, जो कोई विश्वास से उसके पास आता है। पुराना हृदय, पुराना स्वभाव पाप से प्यार करता है, सड़ाहट में वापस जाता है, चाल बदलती नहीं है। लेकिन जब परमेश्वर की ओर से नया जीवन मिलता है तब वो बदलाव आता है, है ना? और Prabhu Yishu कहता है, जो जीवन का जल मैं देता हूँ, यदि तुम उसको पियोगे तो तुम्हारे अंदर से जीवन की नदियाँ बहेगी।
आप औरों के लिए आशीष का कारण बन जाएँगे। वो धर्मी प्रभु Yeshu, जो पाप रहित प्रभु Yeshu, हम अधर्मियों और पापियों के लिए क्रूस पर दुख उठाया ताकि हमें परमेश्वर के साथ जोड़ दे, मेल मिलाप कर दे। वो तीसरे दिन जी उठा और युगानुयुग जीवित है। पाप कभी भी परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं करेगा। इसी धरती पर, इसी पृथ्वी पर, इसी जीवन में उस पाप को भस्म करना है। और ये विश्वास करके, प्रभु Yishu के बलिदान पर विश्वास करते करके कि उसने मुझसे प्रेम किया और मेरे खातिर अपने आप को दे दिया, और Yishu का लहू उस पाप को भस्म कर देता है, दूर कर देता है और एक व्यक्ति को नया बना देता है। तो प्रभु Yishu से प्रार्थना कीजिए, प्रभु Yishu आपको आशीष दे।